Bigg Boss के घर में इस हफ्ते के वीकेंड का वार में सलमान खान ने सभी लोगों की क्लास ली। सलमान खान ने खास करके प्रियांक शर्मा को बहुत अच्छी तरीके से डांटा और समझाया भी, जिसकी वजह से प्रियांक शर्मा का मूड हमें बहुत ख़राब देखने को मिला। और उसके बाद सलमान खान ने बंदगी और पुनीश इन दोनों को भी समझाया कि मैंने 11 साल बिग बॉस के किसी भी सीज़न में किसी भी कंटेस्टेंट को ये नहीं कहा था, पर आप दोनों को ये कह रहा हूँ कि आप दोनों अपनी लिमिट में रहिए। दरअसल बंदगी और पुनीश दोनों भी कैमरे के सामने बहुत गंदी हरकतें करते हुए हमें दिखाई दे रहे थे। फिर चाहे दिन हो या रात, वो दोनों एक ही चादर के अंदर सोकर ये सारी हरकतें करते रहते थे, जिसकी वजह से सलमान खान को उन दोनों को ये बात बोलनी पड़ी कि आप दोनों अगर ये चीज़ अपने माँ बाप के सामने करने के लिए कंफर्टेबल हो तो ही आप ये चीज़ कैमरे के सामने करो, क्योंकि आप जो कुछ भी कैमरे के सामने कर रहे हो वो आपके माँ बाप भी बाहर देख रहे हैं। पर सलमान खान की इन बातों का बंदगी और पुनीश इन दोनों के ऊपर कुछ भी असर नहीं हुआ है। ऐसा हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि बंदगी और पुनीश इनकी हाल ही में एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है, जिसमें वो हमें बहुत गंदी बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस वीडियो में पुनीश बंदगी को उसकी शॉर्ट्स खोलने के लिए कह रहा है। उसके बाद बंदगी उसको पूछती है कि टॉप की ज़रूरत है कि नहीं, तब पुनीश उसको वो भी उतारने के लिए कह देता है। आश्चर्य की बात यह है कि बंदगी ये सब करने के लिए राज़ी भी हो जाती है, जबकि उसको पता है कि बिग बॉस के घर के अंदर सारे कैमरे हर वक्त चालू रहते हैं। उन दोनों की बातें सुनकर ये पता चलता है कि वो दोनों ये सारी हरकतें बेड के ऊपर चादर के अंदर करने की सोच रहे थे, और वो भी रात के समय में। उनका ये क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है, जो कि बिग बॉस के एपिसोड में दिखाया नहीं गया था, जहां पर बंदगी ने घर में आते वक्त सबको ये कहा था कि वो अपने माता पिता को प्राउड फील करवाना चाहती है। वहीं पर बंदगी बिग बॉस के घर के अंदर हमें ये सब हरकतें करते हुए दिखाई दे रही है। हालांकि सलमान खान ने पुनीश और बंदगी को पिछले वीकेंड का वार में समझाया भी था कि वो ये सब हरकतें कैमरे के सामने ना करें, फिर भी बंदगी और पुनीश हमें ये सब चीज़ें कैमरे के सामने करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी देखना ये होगा कि सलमान खान वीकेंड का वार में इन दोनों के ऊपर कुछ कड़ा एक्शन लेंगे या फिर नहीं। आप सब अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और बिग बॉस से जुड़ी हुई ऐसी ही एक्सक्लूसिव न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।